जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेयर करेंगे एक बुर्जी राइस की रेसिपी ये रेसिपी बहुत ही आसान है और बचे हुए चावल का इस्तेमाल करके भी आप इसे ट्राइ कर सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं एक बुजी राइस बनाने के लिए हमने एक पेन में चाब तयल लिया है तेल गरम होने के बाद हम इसमें 14 घी स्पून जीरा सामील कर देंगे और जीरे के चटकने के बाद हम इसमें एड करेंगे प्यास तो हमने मीडियम साइज की चार प्यास को बारिक काट लिया है प्यास को हम ज्यादा फ्राई नहीं करेंगे बस यह थोड़ी सी सोफ्ट होने लगे तब तक हम इसे फ्राई करेंगे अगर आपको बारिक कट्टे हुए अद्रक लहसुन का फ्लेवर पसंद है तो आप उसे तेल में थोड़ा फ्राई करने के बाद भी इसमें प्यास एट कर सकते हैं तो कुछ देर तक फ्राई करने के बाद आप देखेंगे के प्यास थोड़ी सोफ्ट होने लगी है तो इस तेश पर हम इसमें एट कर देंगे बारिक कटी हुई चार चोटी हरी मिश एक मिनिट के लिए इसे भी तेल में फ्राई कर लेंगे और अब हम इसमें कुछ सुख्य मसाले एट करेंगे स्वाद अनुसा नमक, हाफ टीस्पून जीरा पाउडर, एक चोथाई टीस्पून गरम मसाला, एक टीस्पून लालमीश पाउडर और एक टीस्पून धन्या पाउडर आप इसे कितना स्पाइसी रखना चाहते हैं उसी साफ से आप लालमीश की कौंटिटी कम ज्यादा कर सकते हैं और इसी के साथ हम इसमें बारिक कटे हुए टमाटर एट करेंगे तो हमने दो मीडियम साइस के टमाटर को बारिक काट लिया है अगर आप चाहें तो टमाटर करदुकस करके भी एट कर सकते हैं और इसी के साथ हम इसमें एक टीस्पून अधरक और लहसुन का पेश्ट्रा मिल कर देंगे और इन मसालों का कच्चा पंदूर होने तक हम इनको लो फ्लेम पर थोड़ा भूल लेंगे मसालों का कच्चा पंदूर होने तक हमने इसे लो फ्लेम पर दो से तीन मिनिट के लिए भूल लिया है और इस टेच पर हम इसमें सामिल करेंगे चार अंडे अंडे सामिल करने के बाद हम इसे तुरंट मिला लेंगे और इस टेश पर हम गेस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और अभी हमें अंडे की बुर्जी बना लेनी है तो जब तक इसकी बुर्जी ना बन जाए हम इसे लो फ्लेम पर लगाता चलाते हुए पकाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं के अंडे की बुर्जी बन गई है इस टेश पर हम इसमें हाफ टी स्पून काले मेश पाउडर सामिल करके अच्छे से मिला लेंगे और इसी के साथ हम इसमें सामिल कर देंगे उबले हुए चावल तो हमने यहाँ पर देड़ कब जितने बास्मती चावल को पहले से उबाल कर रखा हुआ है चावल को बोईल करते वक्त हमने इसमें नमक सामिल किया था इसलिए हमने मसालों को भूनते वक्त नमक की कॉंटिटी थोड़ी कम रखी थी अब इन मसालों के साथ चावल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप यहां पर उबले हुए चावल की जगह बचे हुए चावल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं तो भी राइस बहुत ही बढ़िया बनेंगे तो चावल सामिल करने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर तीन से चार मिनित के लिए पका लिया है इसी के साथ हमारे एक बुर्जी राइस बनकर बिल्कुल तयार है इसमें हम आधा कब जितना हरा धन्या एट करके इसे अच्छे से मिला लेंगे ये देखिए जट पट कितनी असानी से बहुत ही बढ़िया एक बुर्जी राइस बनकर तयार हो गए वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेर और कॉमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं फिर मिलेंगे जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुडबाई